नमस्कार, मैं हूं संजीव कुमार और आप देख रहे हैं Web Samachar. पूरे बिहार में पंचायत चुनाव हुए करीब करीब एक साल का वक्त गुजर चुका है। विगत एक वर्षों में जो वर्तमान के मुखिया हैं उनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट यानी विकास का काम हुआ, कुछ सम्मान को लेकर, कुछ सुरक्षा को लेकर, कुछ अधिकार को लेकर के बातचीत करेंगे। तो अभी हम लोग आए हुए हैं gaya जिला। gaya जिला में dobhi प्रखंड पड़ता है और पंचायत का नाम है अंगरा और यहाँ के जो वर्तमान मुखिया हैं कृष्णा मांझी जी हैं। तो जनता ने जब उनको पाँच वर्षों के लिए मौका दिया है तो निश्चित तौर से वो क्षेत्र में रहेंगे, लोगों से रूबरू होंगे और सुख दुख के साथ साथ जो भी डेवलपमेंट का काम, विकास का काम हो रहा है उन कार्यों को भी देखने का काम करेंगे। तो अभी हमसे जुड़ रहे हैं उनके प्रतिनिधि हैं मुन्ना यादव जी हैं। तो इनसे जानते हैं कि जब कृष्णा मांझी जी जब शपथ लिए मुखिया का, तो उनका प्रथम हस्ताक्षर जो हुआ किस कार्य योजना को लेकर के किया गया, इसके अलावा तमाम मुद्दों पर बातचीत करेंगे। पहले तो कृष्णा जी आपको Web Samachar में बहुत बहुत स्वागत करते हैं।
जी thank you जो आप आए मेरे यहाँ पधारें इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
जी। अच्छा ये बताइए कि कृष्णा जी जब वो मुखिया बने, मुखिया बनने के बाद पहला जो, चूँकि आप देख रेख आप करते हैं, प्रतिनिधि हैं, तो पहला कार्य कौन सा हुआ सरकारी?
सरकारी काम सबसे पहला आपका जो मेरा जो <clears throat> पंद्रहवीं पंद्रहवीं वित्त आयोग का पंचायत सरकार भवन जो बनवाए पहला कलम हस्ताक्षर वही हुआ है।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद षष्ठम वित्त आयोग से नती आपका नाली का काम फिर ब्लॉक का काम और सात नीचे पार्ट सात नीचे जो nitish kumar की योजना है उसमें दो जगह महादलित टोला में पानी का बहुत ज़्यादा समस्या था और जल नल का कार्य अभी चालू है।
हम्म। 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 हम्म।
यही सबसे पहले काम हम लोग किए हैं।
अच्छा, प्रधानमंत्री आवास योजना के द्वारा करीब करीब कितने लोगों को आवास दिलवाए
जी एक सौ चौवन व्यक्ति को आवास दिलवाए हैं।
अभी एक वर्षों में?
जी जी
अच्छा ये बताइए कि पूर्व पंचायती राज मंत्री ने कहा था कि प्रत्येक मुखिया को आत्मसुरक्षा को लेकर के लाइसेंस दिया जाएगा।
जी।
इन्हीं तमाम मुद्दों को लेकर के 16 मार्च को पूरे बिहार के मुखिया लोग patna गए थे अपनी मांगों को लेकर के। ग्राम स्वराज मार्च भी किया गया था गवर्नर के पास ज्ञापन सौंपने के लिए और अधिकारों को लेकर के, तो क्या कहेंगे इसके बारे में?
देखिए अधिकारों के लिए जनता हम लोग को भी पाँच साल के लिए चुनती है विधायक एमपी को भी पाँच साल के लिए चुनती है लेकिन जो उन लोग को सुविधा मिल रहा है वो पंचायत प्रतिनिधि को सुविधा नहीं मिल रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
सरकार से तो यही गुजारिश करेंगे कि जनता हमें भी चुनी है जनता उन्हें भी पाँच साल के चुनी है हम लोग का भी अधिकार मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
जैसे वेतन का हो गया मात्र पच्चीस सौ रुपये मुखिया का वेतन है।
हम्म। हम्म।
कोई भी अगर पाँच साल का कार्यकाल ख़त्म हो गया तो उन लोग का भत्ता उत्ता नहीं मिलता है।
हम्म।
लेकिन सरकार से गुजारिश है कि कम से कम पंचायत प्रतिनिधि को भी वेतन मिलना चाहिए पेंशन उंशन मिलना चाहिए।
पेंशन वगैरह कुछ पाँच वर्षों के बाद।
जी पाँच वर्षों के बाद भी।
अच्छा, आप सुरक्षा को लेकर क्या कहेंगे?
सुरक्षा के लिए देखिए, बिहार में अभी तक लमसम तो पच्चीस तीस मुखिया का मर्डर हो चुका है, लेकिन सरकार कम से कम सुरक्षा मुहैया कराए मुखिया को।
जी। नहीं, सरकार ने तो बोला था ना कि सबको मिलेगा,
जी मिलेगा, लेकिन इस पर अमल नहीं ना हो रहा है, अमल नहीं हो रहा है।
अमल नहीं हो रहा है। तो इन्हीं सब मुद्दों को लेकर के 16 मार्च को आप लोगों ने धरना प्रदर्शन किया था।
जी जी हाँ, इसी के मुद्दे के लिए हम लोग सोलह मार्च को धरना प्रदर्शन हुआ था।
जी अच्छा, बताइए कि लोहिया स्वच्छता अभियान को लेकर के आपके पंचायत में क्या स्थिति है?
लोहिया स्वच्छता अभियान के लिए टोटल जितना भी हम लोग का गाड़ी है, ठेला है, सफाई कर्मी का बहाल हो चुका है।
हम्म
डब्ल्यू पी का जल्दी ही काम लगने जा रहा है एक दो दिन के अंदर में, मतलब एक महीना के अंदर ही अंगरा पंचायत में काम चालू हो जाएगा।
हम्म हम्म काम चालू हो जाएगा।
जी
तो आपका पंचायत चिन्हित हो चुका है और जितने भी कर्मचारी हैं वो भी चयनित हो गए।
हाँ, चिन्हित हो चुका है। जी चयनित हो गए। नहीं, जितने भी कर्मचारी सब चयनित हो चुके हैं।
हम्म
टोटल जितना भी सफाई का सामान सब आ गया है, डस्टबिन उस्टबिन सब हम लोग जी नहीं काम लगा हुआ है।
हम्म कार्यालय वगैरह सब बन गया, काम लगा हुआ है।
जी काम लगा हुआ है।
अच्छा बताइए कि पूर्व बिहार के मुख्यमंत्री ये भी कहते हैं nitish kumar की हर पंचायत में एक सरकार भवन होना चाहिए, क्या आपके पंचायत में है?
नहीं, मेरे यहाँ कुछ ज़मीन का अभाव के कारण पंचायत सरकार नहीं भवन बना है और शीघ्र ही ज़मीन का पंचायत सरकार भवन का ज़मीन हम लोग उपलब्ध करा रहे हैं।
हम्म हम्म
मेरे यहाँ अंगरा जो हम लोग का पंचायत है, वहाँ स्कूल का भी समस्या है, उसका भी ज़मीन हम लोग बहुत जल्दी व्यवस्था करवा के वहाँ भी स्कूल जल्दी ही चालू होने वाला है।
हम्म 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 बनवाने का काम कर रहे हैं।
जी बनवाने का काम करवाएंगे।
अच्छा, मनरेगा की क्या स्थिति?
मनरेगा के जैसे आपका मिट्टी तालाब का सफाई, मिट्टी अहरा पोखरा के सफाई करवा रहे हैं और आपको लमसम तीन हज़ार पौधा लगवाए हैं इस बार।
हम्म हम्म नहीं, मनरेगा के थ्रू जो समस्याएं उत्पन्न हो रही है मजदूरी को लेकर के, कई मुद्दों को लेकर के जो सोलह मार्च को धरना प्रदर्शन किया गया था, जिसमें मनरेगा भी था, सुरक्षा भी था, अधिकार को लेकर के था, तो मनरेगा में कैसे काम हो रहा है, मजदूरों को कैसे पेमेंट कर रहे हैं आप?
जी जी पेमेंट हम लोग मजदूरों को कर रहे हैं, जैसे जॉब कार्ड से होता था, अब डेली प्रतिदिन हाजिर लगता है, ऑनलाइन सिस्टम हो गया है।
हम्म मान लीजिए जो हाजिरी नहीं लगाया और और अथी काम कर लिया तो उसका पेमेंट तो नहीं मिलेगा?
नहीं जो है ना काम कर लें ना, पेमेंट नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा।
नहीं मिलेगा।
इसलिए कि जो भी हम लोग कार्य कर रहे हैं सरकार के गाइडलाइंस को देखते हुए कार्य कर रहे हैं।
हम्म गाइडलाइन के देखते हुए काम कर रहे हैं।
जी
अच्छा बताइए कि एक वर्ष में तो आपने इतना डेवलपमेंट का काम किया, चार वर्षों का क्या है आपका, क्या सोचे हैं कि इस पंचायत को मॉडर्न ऐतिहासिक आदर्श बनाने के साथ साथ स्मार्ट पंचायत के रूप में डेवलप करेंगे?
चौदह महीना कार्यकाल हुआ है अभी।
हम्म
हम मेरी सोच है कि दो हज़ार छब्बीस में चुनाव आते आते छः महीना पहले इस अंगरा पंचायत को सुंदर पंचायत एकदम बनाना मेरा संकल्प है कि कहीं भी कोई व्यक्ति आए तो कहे कि अंगरा पंचायत में हम लोग गए तो ये सुविधा है।
हम्म हम्म
अभी आपका स्कूल में बाउंड्रीकरण हो रहा है, उसमें ओपन जिम हम लोग बनवाने का कार्य करेंगे, जो बच्चों लोग का सुविधा खेल कूद खेल उल का मतलब व्यवस्था सब करवाएंगे।
हम्म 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 जी अच्छा बताइए, कोई ऐसा ऐतिहासिक काम जो आपने सोच रखा है?
जी
कई लोग तो कई मतलब द्वार बनवाते हैं, तो कोई आपने ऐसा सोचा है कि इस पंचायत में कोई ऐसा मैं काम करूं कि कुछ लोग जो है आपको युगों युगों तक याद करें?
मेरा सोच सिर्फ शिक्षा है, जो अंगरा में स्कूल बनाना है।
शिक्षा। हम्म।
चुनाव में भी यही संकल्प के साथ उतरे थे कि दो अढ़ाई से तीन किलोमीटर बच्चे पैदल आते हैं मेरे गाँव गम्हरिया में।
हम्म। हम्म।
मेरा पहला प्राथमिकता है कि स्कूल जल्द से जल्द बने अंगरा में।
हम्म।
अंगरा के बच्चे अंगरा में ही पढ़ें।
हम्म।
मेरे यहाँ गम्हरिया दो किलो तीन किलोमीटर पैदल चल के नहीं आए।
हम्म।
गर्मी है, बरसात है, ठंड है, बच्चों लोग को दिक्कत होती है आने जाने।
जी, मतलब आपका संकल्प है कि शिक्षा हमारी प्राथमिकता है और स्वास्थ्य तो है ही।
जी।
स्वास्थ्य के लिए आप देख रहे हैं कि आपके एक हॉस्पिटल वगैरह भी बन रहा है।
हाँ, हॉस्पिटल भी बन रहा है, हॉस्पिटल भी स्वास्थ्य के लिए बन रहा है।
हम्म।
और बाकी शिक्षा पहला प्राथमिकता है, जो अंगरा के बच्चे अंगरा में ही पढ़ें, जल्द इस पर कार्य चालू हो जाएगा।
हम्म। हम्म। काम चालू हो जाएगा। तो आपने सुना कि जिस तरह से मुखिया जी के जो प्रतिनिधि हैं मुन्ना यादव, इन्होंने क्या कुछ कहा इस पंचायत के डेवलपमेंट को लेकर, विकास को लेकर, और सबसे महत्वपूर्ण कि जब भारत का संविधान एक है, कानून एक है, तो फिर अधिकारों में भेदभाव क्यों? एमपी एमएलए का भी कार्यकाल जो होता है पाँच साल का ही होता है और मुखिया जी का भी कार्यकाल पाँच ही साल का होता है। तो एमपी एमएलए का कार्यकाल समाप्त हुआ तो उनका पेंशन शुरू हो जाता है और इनका मतलब किसी तरह का कोई लाभ नहीं मिलता है। तो जब कानून बना है, संविधान बना है, फिर अधिकारों में भेदभाव क्यों? मैं केवल बिहार का मैं बात बताता हूँ कि करीब करीब 900 करोड़ रुपया एमएलए एमएलसी को पेंशन के रूप में जाता है। क्यों जाता है? मिले तो सबको मिले, नहीं तो किसी को ना मिले। दूसरी बात कि सुरक्षा को लेकर के कि जब पूर्व पंचायती राज मंत्री ने कहा था कि प्रत्येक मुखिया को आत्म सुरक्षा को लेकर के लाइसेंस दिया जाएगा, आपने देखा कितनी मुखिया, जितने भी मुखिया हैं या मुखिया प्रतिनिधि हैं, उनकी हत्या भी हो चुकी है। इसी सब मांगों को लेकर के 16 मार्च को बिहार के जितने भी मुखिया हैं या मुखिया प्रतिनिधि हैं, उन्होंने राज्यपाल को ज्ञापन सौंपने का कार्य किया है और धरना प्रदर्शन भी किए हैं। तो इनका मांग है, जेन्युइन मांग है। और जिस तरह से पहले मुखिया जी का जो काम करने का तरीका था कि स्वयं काम करवाते थे, अब वेंडरों के थ्रू काम हो रहा है। अंतिम सवाल मेरा आपसे है कि बिहार में जातिगत जनगणना हो रहा है, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
जी, एकदम होना चाहिए जाति गणना।
जी।
जी, इसका समर्थन करते हैं, जाति गणना का समर्थन करते हैं।
जी। जी, तो इनका कहना है कि जातिगत जनगणना होना चाहिए, जिसकी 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 जितनी जनसंख्या होगी उसकी उतनी भागीदारी होगी। तो निश्चित तौर से जातिगत जनगणना होना चाहिए। प्रथम फेज का हो चुका है और द्वितीय फेज का भी होना बाकी है। तो अब चलते हैं दूसरे प्रखंड में, दूसरे पंचायत में, वहाँ के जो जनप्रतिनिधि हैं उनसे जानते हैं कि उनके द्वारा क्या कुछ डेवलपमेंट, विकास का काम किया गया है। इसके साथ साथ तमाम अधिकारों को लेकर, सुरक्षा को लेकर और मनरेगा में जिस तरह की त्रुटियां हैं कामों को लेकर, मजदूरी को लेकर, जिस तरह से मजदूरी दिया जा रहा है दो सौ दस रुपया, तो इस मजदूरी का जो है दर बढ़ाया जाए, इन्हीं सब मुद्दों को लेकर के 16 मार्च को जितने भी बिहार के मुखिया हैं वो शामिल हुए थे।
जी।
तो आपने Web Samachar में समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, thank you.